सतना, शिरी वहिगुरू सहवजीयो, दीन दर्द दुख पंजना, काट काट नाथ अनाथ, सर्ण तुम्हारी आयो, नानक के प्रबसाथ परम सन्मानियो, गुरूरू, गुरू खाल्सा सा संगजी, वाहिगुरू जी का खाल्सा, वाहिगुरू जी की फते चाल रहे लड़ी वार परसांग, तान तान शिरी गुरू गोविन सिंग साहिब जी महाराज जी दे, अध्याई पंदर में वेच, आज आपां, चेतों मसांद दे खोटदा परसांग सर्वन करांगे, आओ बड़े प्रेम नाड इह परसांग सर्वन करिए चेतों मसांद गुरू जी दे सिखातों उपहार लिन्दा सी, ओना वेचों एक सिख गुरू जी दे दर्शना वास्ते आया, उसने आके गुरू जी दे अगे सुन्दर पेटा तरी, फिर गुरू जी दे दर्शना वास्ते आया, एक चूडा गैंडे दा बनेया सी, ओ हीरे उस गरीब सिखने उसनों लुकाले आ सी कोई तुर्क बल करके ना लेलवे इस कारण उसने किसे नों नहीं उखाया लुकाई लुकाई नों वेचना चाया के ते भी विक्याना ते तन भी प्राप्तना होया लम्मे समेदा कारविज तर्या सी एक दिन सिखने हिरदे विच विचार कीती एहे चूड़ा गुरु करदे लायक है होर था देना एहे उच्चित नहीं है तद मसंद चे तो उत्थे गया ते गुरु जी दी कार पेट दी उगराही करन लगा सिखने गुरु जी दे मसंद जान के ओँ चूड़ा उस दे हाथ विच दे दता ते के हा एहे गुरु जी दे माता जी दे वास्ते है ओना वास्ते मैं प्रेम नाल देता है मेरी वल्लों चंगी तरह बंदना करके गुरु जी दे चरना दे नेडे अरपन कर देना होर कार पेट ते तान लेया ते चूड़ा बहुत प्रसान होके लेया आके शिरियनांदपुर सहावेच प्रवेश कर गया रात नो अपने कारवेच वासके सारी रात गुजारी फिर अपनी इस्तरी नो ओँ चूड़ा वखाया वेख दिया ही उस दी इस्तरी दा मन परम गया हे पती देव एह चूड़ा मेनू देव ए महा अमोलक अते सुन्दर दखाई देंदा है उस दे कैन उते चेतो मसांदी मात मारी गई ते उसने चूड़ा अपने इस्तरी दे हाथ वेच पाद दता कुझ तान लेके अपने कारवेच रख्या ते स्वेर होन ते गुरुजी दे दर्शना दी अभी लाखा कीती कार पेट दे के खजाने पाद दती फिर पहला माग ही गुरुजी दे पास रहा जेस सिख ने चूड़ा चेतों दे हाथ वेच दिता सी ओह दर्शना दी इच्छा करके आया पहला ओह चेतों नू जाके मिलया ते अपने वलों दिती पेट दी कहाणी पुछी ओस पेटा नू गुरुजी दे पास पहुंचाया है के नहीं जेडा मैं मन वेच पावनातार के दिती सी ए सुनके चेतों ने कहा तू जो दिता सी ओह गुरुजी नू अरपन कर दिता है ओस उत्ते फिर गुरुजी दी बहुत खुशी होई होण सोख कोगो कोई शंका ना रखो जाद मूरख ने चूठ बोलेया ता आंत वेच बड़ी चिंता उत्पन होई ऐसा चुड़ा बोंगुला अते सुन्दर सिख्ये दे अंदर होड कोई नहीं एह के ते जाके सत्गुरुजी दे पास ही ना कैदवे ता मेरा सारा पेद जान लेंगे इस करके होने इस तरह यतन करो जिवे एह सिख गुरुजी दे पास जा ना सके ओ दवारपाल नू जाके मिलया ते कुछ तान देके जाके कहके सुनाया एह सिख अंदर ना परवेश कर सके वेख रखो ते मान वेच याद रखो एह सत्गुरुजी नू जाके अकोंदा है मूरक कुछ मंगन वास्ते चलके होंदा है अग्यानी कुछ जानदा नहीं है गुरुजी दे पास जाके भी चोपनी रिंदा है किसे दे नाल भी एहसनू परवेश ना करन देओ एहसनू अपनी द्रिष्टी विच रख लो एस परकार बहुत तकडाई करके चेते ने अपने चेते दी दूचिती खत्म कर ली समावेक के सिख जान लगा द्वार पाल ने उसनों अगे होके रोक लिया चेतोनल मिलके उस दे बचन बनने सन इस करके उस सिख नू अंदर ना जान देता एक दो दिन बाद सिख फेर मोड़ाया पर गुरुजी दे दर्शन ना होए अतिमुर्ज आके देल वेच बहुत दुखी होया दर्शन कारण वास्ते मैं शिरियानादपुर सहाब वड़ा प्रेम तार के चाल के आया सी केड़ा कारण है के गुरुजी मैंनो टाल रहे हैं होर बहुत सिक दर्शन पौंदे सन एक आउंदा सी फिर एक चले जानदा सी समरत गुरुजी मेरी अवग्या जान देहन मेरे विच की काट वेख के दर्शना तो रोक्या है हिर्दे विच विचारदा आतर हो गया आपने विच कोई भी दोश नहीं सी वेख दा जित्थे बैठा रिंदा सी ओथे बैठा रिंदा सी जिंदर वेख दा है वेख दियां भी नहीं जानदा है के की वेख रहा है बहुत दिलगीर होके बाहर चला गया एक द्रखत थले जाके बैठ गया अपने चेत वेच गुरु जी दी मूर्ती चेतवदा सी पर शान्ती प्राप्त नहीं सी हुन्ती गिंटियां गिंदा बेंती करदा सी हे प्रभु जी आप किर्पा सहित हो हे अंतर जमी जी तुसी सब कुछ जान दे हो जेडा मेरा एड़ा वड़ा ओगन चेतार दे हो मैंनू किसे विदी करके खबर देओ आपने दासनू हिर्देविश समय लो इस परकारदियां मानविश बेंतियां कितियां ते गुरु जी दे चर्ण कमला नाड़ जित जोड़ा होया सी गुरु जी ने अपने सिखदे हिर्दे दी सारी गती जानी ते मसंदा नी खोटनू मानविश मन्यां त्रोंतेक सिखणू पे जया ते उसनू द्रखदे थले दा पता दसया उस सेवक ने जाके द्रखते थले बैठे होई सेखनों वेख्या जिसदा चेहरा कुमलाया होया ते मान महान दीन होया सी उस सेवक ने आके केहा चलो तो अनू सद्गुर जी बला रहे हैं कौन जानदा के की कम है एस उनके हो बहुत परसंद होके उठ्या ते उस सेवक दे नाड चल पया ते सद्गुर जी दे दवार ते चल के आगया दवार पालने केहा इह जा नी सकदा सेखने केहा गुरु जी ने आप एना नू बलाया है अंदर जाके परवेश कर गया जिमें मसंदा दा हुन आनता आया सी मानो गड़ें दा बदर रूपी सेख मसंदा दे हरे हरे खेत नू नाश कर नाया है सेख निरंतर प्रेम तार के अंदर परवेश कर गया उस जगद दा करतार जान के दर्शन कीते पार ब्रम्दी जोती ही एह मूरत है ऐसा समझ के सेख दे मन विच प्रेम पर गठ होया ते उसने चरना ते डेक के बंदना कीती फिर समने बैठ के सुख प्राप्त कीता किरपा तार के गुरु जी ने बड़े मिठे बचन कहे हे प्यारी सिख साड़े वस्ते की लेके आया है एसन के सिख ने हाथ जोड़के कहा एक अदबुत चूड़ा मैं किसे स्थान तो लेया सी ओ आप जीदे कारदे लायक जान के मैं हिर्दे विच प्रेम तार के पहला पिज्या है गुरु जी दी पुद्रत करके ओ मेरे हाथ आया सी ओ सुंदर जड़ाव जड़या होया बहुत चमकदा सी जबर जवाहर ओ सोते जड़य होय सन किसे कारीगर ने बहुत शोबा वाला बनाया सी होण मेरा मान दर्शना वासे ललचाया सी रेहा नहीं गया ते आप चलके आया है गुरुजी ने कहा असी नहीं वेख्या है जड़ा तु ए गैना पे जया है किसनो देता सी ए दसो उस व्यक्ति दा नाम लकौन दी सोचना करनी सिखने कहा माहराजी ओ वड़ा मसांदा है जड़ा गुरुजी दी सारी कार पेट लेंदा है चेतो उस दा नाम है सरीर उस दा बहुत मोटा है मैं संबाल के उस दे पास देता है ओ संगत पासों बहुत उपहार लेंदा है एक अठे करके लेके तो अड़ेवा लोंदा है सब कुछ जानन हार गुरुजी ने इस तरह पुछया के मानो कुछ नहीं जान दे फिर ओनाने एक सेखनू पे जया के चेतो नू एदर बुला के लेओ चेतो अपने करवेच बैठा सी सेखने जाके केहा साथ गुरुजी ने बुलाया है ए सुन के चेतो त्रंत उठ्थया उस सेख दे नाल गुरुजी पास जान वास्ते चल पया जाके गुरुजी दके खड़ा हो गया गुरुजी दी आगया समझ के सेखने केहा हे पाई जी सुनो मैं तानू चूड़ा देता सी गुरुकार वेच पचौन वास्ते तानू समझा आ सी तुसी गुरु का अर्दे नाड लेंदा है उसनों गुरु जी दे पास अर्पन किता है के नहीं साथ गुरु जी ने उसनों केवे नहीं वेख्या है सो तुसी आके कहो किसनों दिता है जे किसे कारण ताद नहीं दिता है ता उसनों होंड लिया के अर्पन कर देो गुरुजी दी माया नाड चेतो परम गया ते लोब लहर विच गोता खा गया जिस माया ने वड़े वड़े प्रमादते सन उस माया अगे चेतो विचारा की ठैर सकदा सी मुकर के मुक्ता चूठ बोलन लगा मूरक गुरुजी दा डर भी नहीं सी मन्दा कैन लगा हे सिखा तूपो अड़ा ते मत दा होड़ा हैं पोल गया हैं किसी होर नो दिता हुएगा याद करो किस दे हाथ विच दिता सी जिस दे नाल तेरा वड़ा मेल मिलाप है ए सुनके कलगी तर पाश्या ने मिठ़्े बचन उचारन कीते हे जेतो साथ गुरुदे प्यारे सिख ने जो प्रेंप आवना कीती है वो मेनू देओ सिख दी पावना पूरी करिये एक दो दिन वेच फिर लेलो तो अड़े पासों वेख के असी पास नहीं रखांगे निडर होके चेतों ने गुसे वेचाके वचारन कीता एतां पतित गुरुदा मार्या होया है हजूर दे पास आके बहुँ चूठ बोल रहा है ये गुरुजी आपने समझे बगैर ही सच कर मन्या है सेख विचारा की है इस दे कहेदा की मौल है सानू चूठ जान के काख वांगू होडा कर रहे हो लखान दा तान तो अड़े अगे लेओं दे हां साड़ी सारे देशां विच वड़ी इज़त है जेडा तान नहीं दिन्दा है ओवी वेख के दिन्दा है अगे तर के शर्दा नाग गुरु सेवा कर दे हां असी आप जी दे बहुत कारज सुधार दे हां गुरु जी ओना दी कीमत फिर देवेच नहीं विचार दे हां सच चूठ दे बहुत विहार हां गुरु जी एना दी सार नहीं जान दे हां ए गरीब सेख की है जड़ा चूठ बोल रहा है गुरुजी सानू एक चोर वांग सामिदे हन असी सैंक्णे वस्ता नित लेओं दे हां कई वखोंदे हां कई नई वखोंदे हां गुरुजी दे खजाने विच अरपन कर दे हां सब गुरुजी पास पहुचाओन दी इस तरह रीत तार्ण कर दे हां एस उनके गुरुजी ने गुसे नड़ के हा हे जेतो तेरी लोब लहर ने मत मार दोती है चूठ सच जड़े बहुत विहार हन साटी बुदी विच उस चू पावना है तिमें फाल पावेंगा होने असी फाल दे जन्दे हां देर नी लावांगे गुरुजी ने पंजा सिखा नू बलाया ते वड़े मसांदेकार पे जे इस देकारुते एक चुबारा है ओसे विच ताकी नू दरवाजा लगा है कपड़े विच लपेट के ओथे च करदा जिसदा होन आंत समा पहुंज गया सी पंजे से कार्वेच प्रवेश करके चुबारे ते चड़ गए संगली तोड के ताकी दा दरवाजा खोले आ ते त्रोंत चूडे नू बाहर कड़ ले आ ते सद्गुरुजी दे पास ले आए गुरुजी ने अद्बुत की किता है मेरे परतापनों नहीं पिशाणया चूडे वास्ते लोवतार्न किता है मूरखा तू हमेशा चोरी करता सी सारे गुरु सहबान ते नू खिमा करते रहे हैं होन इस सिख नू चूठा केंदा है बाल बुदी वड़ा मेनू हिर्दे वेच पिशाणदा है मेरी हजू पतित आप है ते इस सिख नू चूठा केंदा है पतित आप है ते इस सिख नू पतित केंदा है तेरी अपनी मत मारी गई है ते इस सिख नू केंदा है के इस दी मत मारी गई है हंकार विच पर के गुरु दा तन चुराया है मेरी संगत नू बहुत दुख दिन्दा सी होन मै अपनी बाल बुद्धी नू विशाल बुद्धी करके वखा मांगा गुरुजी ने हुकम किता कड़ाहा लियाओ गोड़ते जाल पाके फिर तपाओ उसनल चेतों नू इशनान कराओ यह पतित हो गया है इसनू पवित्र बणाओ बाल बुद्धी वड़ा सुबा समझो जिमें किता है तिमें फाल पावे सिखा ने फटके बार कड़या गोड़ गरम करके बहुत उत्ते पाया कडशे पर पर उपर पोंदे सन बहुत पापानी म्याल मटोंदे सन उज समय वेच उसदे प्राण निकल गए सारयाने वेख के हरदे वेच डर्मन्या खोट करंतों सारे डर गए सारे गुरुजिदे क्रोत आरंतों सहम गए सारे मसंद मानविट सोजदे जिन्नाने वड़े मसंदनू मार दिता है चंडी दे दर्शन उल्टे पाए गए हन गुसात आरके मनुखानू मरन लगए हन मिठे बचन किसनू भी नहीं केंदे हन बदले होई तौर नाल सारे नाल रेंदे हन चेहरे दा रंग बहुत लाल हो गया सी कोर नैना नाल सबनू वेख दे सान कोई भी ओनानू परत के उत्तर नहीं सी दे सकदा आप ही अपने चेत वेच डर जान दे सान फिर गुरुजी संगत नू सोदना चोंदे सान सिखी परखन वास्ते बड़े उतावले सान खोज करके मैं पंथ चलावांगा ते अजीव खाल सा परगट करांगा हिर्दे वेच ऐसा मनुरत तार के सात्गुरुजी तैसी वीदी बारे विचार करदे सन दूर दूर तो संगत आई जिस विच बहुत प्रेमी सिख सन चारे आँ पास्यां तों गुरुजी ने सिख बलाए सारे पासे हुकम नामे पे इदते हथा विच शस्तर तार के ते आपने कारशाड के शीरी अनादपुर साहब दे रा चाल पए आपनी सम्रत्थाम सार वनाने उपहार लेले हुकम सौन सौन के गुरुजी वाल चाल पए शीरी अनादपुर साहब आके वड़ा मिला लाग गया ते शीरी कलगी दर पाशा जी दे दर्शन की ते सो सार संके जी थे तीसरी रास्दा सोड़मा अदेस माब थुन्दा है जी पर सांग सनो दे होई होई यां अनेक पुला चुका दी केमा बख्षणी जी दासन वाग्या देओ वाहिगुरु जी का खालसा वाहिगुरु जी की फते